असलाम अलेकूम and a very warm welcome to Dr. Naushiva Salman's Skin Solutions. Hopefully, आप लोग सर्दियां भी एंजॉई कर रहे हैं और खेर खेरियत से हैं और अपने लिए भी कुछ अच्छा ही कर रहे हैं और बाकी सब के लिए भी अच्छा कर रहे हैं. आज हम जिस टॉपिक पर बात करेंगे वो इसलिए important है कि जो uneven skin tone है वो बहुत ज्यादा और बहुत common होती जारी है. uneven tone का मतलब यह है कि एक ही skin पे एक ही चेहरे पे आपको जैसे गर्दन का रंग फर्ट नजर आ रहा हो फिर आपको यह वाला जो आपका area है around the mouth वो आपको different तरह का color नजर आ रहा हो, dark circles जलैदा बने वे हैं, यहां sides के उपर या माथे पे आपको pigmentation नजर आ रही है, यह neck का color बिल्कुल ही different है, मतलब uneven tone जो है, जिसमें आपकी जो है, वो haphazard pigmentation होती है, वो बहुत ज़्यादा common होती जारी है, हम आचाते हैं कि common क्यों होती जारी है, even males में भी और females में भी, एक बहुत बढ़ा factor तो sun block या sun protection को ना इस्तमाल करना है, हम बहुत ज़्यादा कहते हैं, sun protection ज़रूर इस्तमाल करें, वो आपकी skin को बुड़ा नहीं होने देगी, और आपकी skin का जो color है, उसको even भी रखेगी और अच्छी tone में भी रखेगी, believe me, आप रात को जो मर्जी लगा के सो जाएं, लेकिन अगर आप सारा दिन जो है, वो अपनी skin के ऊपर insult होने देते हैं, sun exposure की जो insult है, sun rays से जतना नुकसान हो सकता है, वो होने देते हैं, तो आप अच्छे नहीं रह सकते हैं, प्लस आप क्यों जल्दी बुड़े होना चाते हैं, बाहर की तरफ से, लेकिन इंटरनली तो हम आपकी age को नहीं रोक सकते हैं, लेकिन extrinsic age जो है, उसको हम रोक सकते है उसको for some how हम delay कर सकते हैं, और आपकी skin को बहुत बेतर रख सकते हैं, इसलिए मेरी advice जो है, वो यही है, जो कि बहुत important चीज है, कि आप sun protection को अपनी आदत बनाएं, उसको नहीं छोड़ना आपने, don't skip it, और दूसरी बात यह है कि जिस तरह का आपका काम है और जिस तरह का आ दुबारा reapply भी करना होता है, आपने उसे दुबारा भी लगाना होता है, सिर्फ खाली एक तफा सुभा नहीं लगाते, बलके आपने उसको दुबारा भी लगाना होता है, let's suppose कि उसका SPF ऐसा है कि आपको चार घंटे के बाद लगाने की ज़रूरत है, तो आप चार घंट या इतने घंटों से ज़्यादा काम नहीं कर सकता, अब हम आ जाते हैं कि हमारा जो टॉपिक है एक्चुल, कि इस किसम की uneven tone और जो dull आपकी जो skin है, या आपकी एक ही skin के उपर एक ही face के उपर आपको different तरह के shades और colors नजर आ रहे हैं, उसके लिए हमने क्या करना है, जो whitening peel ह वो बहुत अच्छी होती है for the fairness, fairness मतलब हम चाते हैं कि हमारा color जो है, हमारी skin का tone जो है, वो बहुत अच्छा और fair tone हो, उसके लिए जो whitening peel है, वो बहुत अच्छी होती है, यह क्या करती है या आपकी skin के deeper layers में जाके, इसने skin को उतारना नहीं है, it doesn't peel off your skin at all, क्योंकि ये peel off करने के लिए ही नहीं है, but ये deep layer में जाएगी, और deep layer में जाके आपके pigment को correct करेगी, ठीक है, इसलिए इसको peel बोलते हैं, इसका ये मतलब नहीं है कि आपकी skin को उतारे की, और वो आपके गंदे वाले days होंगे, और उसके बाद आपकी skin जो है वो ठीक होगी, थोड़ी सी dry ज उसके इलावा आपको further किसी चीज़ की जरूरत नहीं होती है, अगर तो आपकी skin के उपर ज्यादा correction की ये ज्यादा treatment की जरूरत है, तो फिर हम इसके sessions देते हैं, इसके sessions weekly भी हो दिये जा सकते हैं, 10 दिन के वकफे से भी दिये जा सकते हैं, और 15 दिन के वकफे से भी दिये करवाना है, ठीक हो गया, कोई भी इसको करवा सकता है, male, female, young age में, old age में, कोई भी इसको करवा सकता है, अगर skin के उपर जो problem है, या जो issue है, वो uneven tone का है, I'm not talking about melasma, मैं चाईयों की बात नहीं कर रही हूं, मैं फ्रेकल्स की बात नहीं कर रही हूं, I'm just talking about uneven tone, कि एक skin का tone जो ह वो मुख्तलिफ रंगों का हुआ हुआ है, उसको सही करने के लिए, जो whitening peel है, वो बहुत अच्छी चीज़ है, whitening peel आप अपने किसी function, किसी ceremony, या किसी occasion से पहले भी ले सकते हैं, because usually ये आपका कोई downtime नहीं होता, इसमें skin जो है, वो almost stable ही रहती है, और एक दम से उसके उपर आपको correction नजर आएगी, आपको बहुत जादा effect नजर आएगा, कि हाँ, अगर मेरी skin जो है, वो out of 10 जो है, वो 9% खराब थी, तो आपको within one session लगेगा, कि ये 50% improve कर गई है, right, अपना बहुत सारा ख्याल रखें, और अपनी skin का बहुत जादा ख्याल रखें, क्योंकि ये आपकी नेमत एक नेमत है, जो अल्ला मियाने आपको दी दी है, इसको आप protected रखें, और इसका ख्याल रखें, ताकि ये आपके साथ इसी तरह से चल दी है,